हाई स्टुडेंट्स दिस विश्वाशा इन यू आर वाचिंग मैं यूट्यूब चैनल कैरियर कैटालेस लास्ट लेक्चर मां आपणे जोयोतू लिंगी प्रजनन शरू करयोतू अने सजीवों मां जाती यता टोपिक पूरो करयोतो आजना लेक्चर मां आपणे पूर्वफलन अने पूर्वफलन नो टोपिक पूरो करीशू पूर्वफलन येस पूर्वफलन मां मुख्यतवे बे घटनाओनो समाविश्टाई कई-कई एक जन्यू जनन अने बीजू जन्यू ना वहन नी करिया तो सवथी पहला आपड़े जो ये जन्यू ना निर्माण नी करिया हवे तमने खबर चे के जे पन सजीव विशम जन्यू उत्पन करे चे एमा बे अलग-अलग प्रकाना जन्यू असे एक नर जन्यू अने एक मादा जन्यू आ जन्यू प्लोईडी नी द्रस्टिये के वा छे तो जन्यू एक किया एटले के एन छे आ जन्यू निर्माण करतो सजीव का तो एक किया पन होई शके अथवा दुबी किया पन होई शके हवे स्वाभावीग छे के जो सजीव एक किया छे अने जन्यू बनावे छे तो ए संभाजन्दवारा जन्यू बनावे छे कारण के सजीव पोतेज एन छे तो हवे ए अर्धी गरन्दवारा जन्यू बनावे तो जन्यू एन बाई टू एटले के हाफ की अधे जै जे शक्या न पित्रु सजीव एक किया चे तो तेमा समभाजन नी क्रिया द्वारा जन्यू बन चे एक्जांपल खास याद राखवाना चे अने त्री अंगी अना वरुत बीजधारी आवरुत बीजधारी जैमा पित्रु द्वीकी याचे ए स्वाभाविक रिते द्वीकी याइट लेके 2N अर्धी करण द्वारा जन्यू बनाऊशे आवखते 12th नी बॉड़नी एक्जां मा बे मार्क मा क्वेशन पूछा हो तो के जन्यू ना निर्माणी क्रिया वर्ण वो एकद मीजी फक्त तमारे याद राखवानूarnya के एक कीए सजिव काया चे जैमा संभाज़न द्वारा जन्यू बन्चे अने द्वीकी या सजिव जैमा अर्धी करण द्वारा जन्यू बन्चे हवे जन्यू निर्माण नी प्रकरिया शरीर ना बद्धा कोशो तो नई ज करे स्वाभाविक्षे जहें कि मनुष्यानी वात करिये तो शुक्र कोश्णू निर्माण शुक्र पिंद मा आवेली शुक्रोत पादक नलीकाना शुक्र जनन कोश द्वारा थाए तेवीज रीते अंड कोश्णू निर्माण अंड पिंद मा थाए तो जे कोशो अर्धी कारण पामी अने जन्यू बनावे छे एने आपने कहिशू जन्यू मात्रू कोश तो स्वाभाविक्रीते जन्यू मात्रू कोश अर्धी कारण पामी जन्यू बनावे एटले एतो तमें समझीज गया हशो के जन्यू मात्रू कोष केवो हसे 2N आ जन्यू मात्रू कोष नी प्लोईडी हसे 2N अने जहेमा अर्धीकारण पामी ने जन्यू बनी रहा चे N नी प्लोईडी चे N जेवी रिते तमें चाट मा जोई शको चो के तमने अलग-अलग सजीवोना जन्यू मात्रू कोष मा रंग सुत्र नी संख्या अने तमा अर्धीकारण बची बनेला जन्यू मा रंग सुत्र नी संख्या आपेली चे चेमके मानुष्य ओवियस टेके एमा जन्यू मात्रू कोष मा थेट्तारीस रंग सुत्र एटले के 23 जोड रंग सुत्र छे अने एमाधी निर्मान पामता जन्यू एटले के शुक्रकोष के अंड कोष मां 23 रंग सुत्र छे एवीज रिते गरमाखी जेमा जन्यू मातरू कोष मां 12 रंग सुत्र छे एमाधी बनता जन्यू मां 6 रंग सुत्र छे चाट मां बीजा अलग-अलग सजी जेवी के बिलाडी, पतंग्यु, डुंगली, वगेरेनी संख्या आपे लीछे रंग सुत्र नी, जे तमारे याद राखवानी छे एक याद राखी लेवानू, जन्यु मात्रु कोश याद राखी लेवाना पची, तो खबर अच्छे के जन्यु अर्धी करण थी बने, यहले जन्यु मात्रु कोश करता, अर्धा रंग सुत्र जन्यु माँ जोवा मळू, ओके ? क्लियर्द? हवे आपड़े जन्यु अतो बनावी दीदा, हवे जन्यु बनावी दीदा पची सवथी महत्वानी गटना जन्यु अनु वहन, सजी वुद्पन्न करवो छे, तो नर अने मादा जन्यु अनु जोडावू खुब जरूरी छे, तो जन्यु ना नीर्माण पची प सामान्य रीते बद्धाज नर जन्यु अने मादा जन्यु अचलित चलित एटले खबर पड़ी ने के जे कशा धरावतू है, हलन्य नीक्षमता धरावतू है, परन्तु अपवाद, अपवाद हमेशा बद्धा माई याद राखवाना, परन्तु अपवाद रूपे लील अने फूग मा बन्ने जन्यु चलित, मतलब नर जन्यु पाण चलित अने मादा जन्यु पाण चलित, तमें आकरू तीमा जूई शको छो, कि नर जन्यु अने माधा जन्यू बनने चलिद छे अने बनने संयो जाई नहीं युगमन अच एटले के फलीतांड बनावे छन। हवे नर जन्यू ने माधा जन्यू सुधी पहुँचवा माटे एक वहन माध्यमनी जरूर पड़े। तो लील, द्वी अंगी, त्री अंगी माँ वहन माध्यम पाणी छे। एटले के नर जन्यू पाणी माँ मुक्त थशे अने पाणी द्वारा एक बादा जन्यू सुधी वहन पामी अने पहुँच छे। आ खास याद राग जो लील, द्वी अंगी अने त्री अंगी माँ वहन माध्यम तरीके शुचे पाणी। पण वधाज नर जन्यू माधा जन्यू सुधी सक्ससफुली पहुँचे उजरूरी होतु नथी। एटले आपणे ए लोस ने भरपाई करवा माटे नर जन्यू वधारे मात्रामा जुद्पन्न करिये छिए। लील, द्वी अंगी, अने त्री अंगी मां नर जन्यू खुबच वधारे मात्रामा उद्पन्न थाए। एटले जो थोड़ा गणा जन्यों नाश्पा में तो कोई नुक्षान थाए नई बीजी वस्तूप हवे वनस्पतिनी वाद करी आपने उच्च कक्षानी जेमके आवरूत बीजधारी तो आवरूत बीजधारी मां परागरज नर जन्यों धरावे अने अंडक ए अंडकुष इटले के मादा जन्यों धरावे हवे आ नर जन्यों ने मादा जन्यों सुधी पहुंचाडवो पडशे तो वनस्पति आपड़े गया लेक्चर मां जो यू तु एम बे प्रकार नी होए कातो एक सदनी कातो द्वी सदनी द्वी लिंगी पुषप धरावती अथवा एक लिंगी पुषप धरावती तो जो वटाना जी वी वनस्पति होए के जहेमा द्वी लिंगी पुषप छे मतलब पुँकेसर और स्त्रीकेसर बनने एक जो पुषप मां जे तो एवी वनस्पति मां वो वांधो आवतो न थी 22 सरणता थी परागाशय मां थी मुक्त थाईली परागरज स्त्रीकेसर ना परागासन सुधी पहुची शके छे ये तो तमने बदाने खबर अजश्वे के परागाशय मां थी परागरज मुक्त थाई जेने आपने स्त्रीकेसर ना परागासन सुधी पहुचाडवी पड़े तो वटाना जीवी द्वी लिंगी पुषप धरावती वनस्पति मां सरण ताथी परागरज परागासन सुधी पहुची शके परन्तु के जेमा फक्त एक लिंगी पुषप चे द्वी सदनी वनस्पति शे एमा आपड़े केवी रिते परागरज ने परागासन सुधी पहुचाडवी शूँ तो एक क्रिया पराग नयन नी क्रिया येस जे तमने खबर छे के पुण केसर ना परागासन सुधी पहुचाडवानी क्रिया एटले पराग नयन अन्य आ पराग नयन करवा माटे अलग-अलग वाहको मदद करे पाणी, पवन, प्राणीयों अलग-अलग तो जो ये आपने पराग नयन स्पेसिफिकली ध्वी सदनी वनस्पती माटे जे आपने बीजा चेप्टर माँ वधारे डीटेल माँ भणीशू पराग नयन ना प्रकार पराग नयन माटे ना वाहक आ प्रक्रिया एटले परागाश्य माथी मुप्त थती पराग रजने स्त्रीकेसर ना परागासन सुधी पहुचाडवी जुओ हमें आकरूती में बताव चू तमने के शू थसे आचे पराग आसन स्त्रीकेसर नू आचे पराग वाही नी अने आचे बीजाश्य हवे एनी उपर पराग नयन नी प्रक्रिया द्वारा पराग आसन उपर पराग रज आवी छे पराग रज नी अंदर नर जन्यू छे आ बीजाश्य नी अंदर अंडक आवेलू छे अने आ अंडक नी अंदर अंडकोश्च छे वदारे डीटेल मा बीजाशेप्टर मा जोईशू अंडक नी रचना भणवानी छे आपणे हवे आ पराग रज मा थी पराग नलीका बन्छे आने अपणे कईशू पराग नलीका पराग नलीका नी अंदर नर जन्यू हशे आने पराग नलीका ए आ नर जन्यू ने अंडकोश्च सुदी लई चाशे तो एक वस्तु याद राखवानी के पराग रज्मा थी पराग नली का द्वारा नर जन्यू अंडक ना अंडकोश सुधी पहुँचे कारण के आवरुत बिजधारी नू नर जन्यू ए अच अलीत छे माटे पराग नली काने अंडक सुधी पहुचाडवू पड़ आहती वनस्पतिनी वाद हवे जे उचकक्षाना सजीव हो छे एमा पन जन्यू अना वहन माटे एटले के नर जन्यू ने माधा जन्यू सुधी पहुचाडवा माटे बीजी के टली कॉम्पलेक्स प्रक्रिया ओछे एमा नर जन्यू चली तो होईचे, जैने अ चली तो मादा जन्यू सुधी पहुचाडवाना होईचे, तो sexual process द्वारा प्राणियों मा नर जन्यू ने मादा जन्यू सुधी पहुचाडवाना आवेचे ओके, चलो हवे आपड़े जोईए फलन नी प्रक्रिया, पूर्वा फलन पूरू, फलन, फलन एटले नर जन्यू अने मादा जन्यू जोडाई ने युगमनज बनावे ए घटना ने कहवाई फलन, नर जन्यू अने मादा जन्यू जोडाई ने युगमनज के फली तांड बना आवे ते घटना ओके जन्यू अनु जोडाण क्या थाए छे एने अधारे आपणे फलनने बे प्रकारमा वर्गी क्रूत करी शू बाहिय फलन अने अंतह फलन तो सउथी पहला आपणे जोई ये बाहिय फलन कया सजीवो दर्शावे तो किटला जली ये सजीवो जिवा के लील माचली उभाई जीवी वगेरे मा जन्यू नू जोडाण पाणी मा थाए एटले के ए पोताना जन्यू शरीर नी बाहिय बाजू मुक्त करे तो आपणे फलनने ने कहवाए बाहिय फलन हवे ज्यारे कुईपण सजी बाहिय फलन दर्शावतो होई त्यारे खुबज वधारे मात्रामा जन्यू उद्पन्य करे केम कारण के एककेमा तालमेल साधवो जरूरी छे नर जन्यू पर मुक्त थाया होई मादा जन्यू पर पाणी मा मुक्त थाया होई बन्ने मलवा जोईए अने जन्यू मले ए पहला वीजा बदा प्राणियों द्वारा तैने खत्रों वधारे छे किटलाक सजीवो जिवा के अस्थी मत्स्य अने देड को जे आ प्रकारे फलन दर्शावे त्यारे तैन्नी संतती ने पुख्तता सुधी पहुँचता पहला भैजनक परिस्थिती माथी पसार थवू बड़े मतलब येस के अने बीजा बदा सजीवो खोराग तरीके उपियोग करी ले एवा चांसिस बहुँ वधारे शे इटले एवी परिस्थिती ने पहुँची वणवा माटे तेमा खूबज वधारे मात्रामा जन्य उत्पन न थाए घणी बदी संतती बने पड़ पुख्तता सुधी खूबज ओची संतती पहुँचे केम कारण के घणी बदी संतती ओनो दो बीजा सजीवो द्वारा नाश थाई गयो है बीजो प्रकार छे अंतह फलन तो अंतह फलने उच्च कक्षान सजीवो जिवा के सरीश रूप, वीहग, सस्तन, वनस पतिमा अनावरूत, आवरूत बिजधारी वगेरे, जैमा जन्यू अनू फलन, जन्यू अनू मिलन, शरीर नी अंदर नी बाजू थाई, मादा शरीर नी अंदर नी बाजू, इटले के मादा जन्यू, ए मादा ना देहनी अंदर आवे लूँचे अने, चलीत नर जन्यू, मादा ना शरीर माँ पहुची फलन करे आमा पण, जै चलीत नर जन्यू छे, एनी संख्या मादा ना जन्यू करता गणी बदी वधारे छे एटले, नर जन्यू नी संख्या मादा जन्यू करता गणी वधारे केम करण के तेना नाश थवाना चांसिस खूब जवधारे छे, जै पड़ और चलीत नर जन्यू छे, जै मैं तमने पहला की दू हैं के जै आवरुद बीजधारी माँ जुवा मढ़े छे, एमा पराग नली का द्वारा ये मादा जन्यू शुदी पहुची शके एकदम इजी, फलन मा पहला फलनी डेफिनेशन, जो जन्यू नू युगमानन बार्नी बाजु थतू है, जन्यू नू जोडान बार्नी बाजु थतू है, तो एने केवा माँ आवे बाहिय फलन, और जन्यू नू जो शरी नी अंदर नी बाजु थतू है, तो एने केवा उत्पन्न थवानी घटना तो कोणा मां जोवा मणे किटलाक रोटी फर्स मदमाखी गरोडी वीहग एमां पन स्पेसिफिकली टर्की जिद मैं आकरूती मां जोई शको छो जैमा मादा जन्यूना एटले के अंड कोश ना फलन वगर संतती उत्पन्न थाए अफलीत अंड कोश माधी संतती उत्पन्न थाए जैने कैवामा आवे छे असंयोगी जनन उदाहनान याद रागचो रोटी फर्स मदमाखी घरोडी अने वीहग मां पन स्पेसिफिकली टर्की तो फ फलन नी घटना पड़ यहां पूरी थाए छे हवे बाकी छे पश्व फलन जे आपने नेक्स्ट लेक्चर माँ जोईशू पन एनी पहला गया लेक्चर माँ तमने में एक क्वेश्चन पूछियो तो कि जे पर पक्षियोने तमें पॉल्ट्री फार्मा राखो चो जेमके मर कि जे बारे मास इंडा आपे छे तो आवू कीवी रिते शक्या चे तो एनो जवाब चे के जे पॉल्ट्री फार्मा जे सजीव राखवा मा आवता होई एन्ने विशस्ट प्रकार ना अंतस्त्रावोना इंजेक्शन आपवा मा आवता होई के जहने कारणे एमा इंडानू स चाले एमा थी कोई सजीव नो जन्मत हतो न थी तो नेक्ट्स लेक्चर मां आपने पश्वाफ अननी घटना जोईशू अन्या चेप्टर पूरू करें